साल दो हजार पचास ये दुनिया पहली जैसी नहीं रही ये बिल्डिंग्स ये रोड ये पूरा शहर सब कुछ खतम उचका था एक टाइम था जब यहाँ पर लोग रहा करते थे लेकिन आप यहाँ पर तो सिर्फ जिन्दा लाशे रहते हैं जिनका नाम है दे इंफेक्टेड या फिर जॉम्बी इस सब की सुर्वा तब होई जब एक जॉम्बी को सेहर के नजदीक देखा गया किसी को भी नहीं पता कि वो वहाँ पर आया कहां से देखते देखते वो जॉम्बी कब एक से दू दो से तीन तीन से चार और कब पुरा शहर इंफेक्ट हो गया पता ही नहीं चला थोड़े टाइम में इस वाइरेस ने पूरी दुनिया की अल्मोस्ट पॉपिलेशन को इंफेक्ट कर दिया और जो थोड़े बहुत लग इंफेक्ट होने से बच गये वो इन शहरों से काफी दूर जाकर रहने लगे बुनी सर्वेवर्स में एक था मैं तो मेरा टारगेट है इन जॉंबिस से बच कर इस पूरे अबेंडेंड वर्ल्ड को एक्स्प्लोर करना और साथ में 100 टेज सर्वेव करना लेकिन एक काम बिलकुल भी आसान नहीं रहने वाला क्योंकि ये जॉंबिस मुझे बहुत ही दूर से ही संस कर सकते है और हर दिन इनकी हेल्थ, स्पीड और अटैक रेट बढ़ती रहेगी एक समय पे तो ये मेरे से भी तेज भागने लगेंगे लेकिन असली चालेंज तो टे-90 के बाद आने वाला है क्योंकि तब जॉंबिस कुछ भी कर सकते है वो चाहे तो कुछी भी ब्लॉक को तोड़ भी सकते है और तो और काफी खतरनाक आर्मर पहन कर भी आते है उसमें से एक को भी मारना बहुत ही मुश्किल होने वाला है अगर हजारों आ गिया तो और इन सब को और भी मुश्किले बनाने के लिए किसी भी दिन रैंडम ले लेट मून हो सकता है जिससे कि हजारों जॉंबे स्पॉन हो सकते है तो क्या मैं हंड्रिड डिस सर्वेव कर पाऊंगा ये जानने के लिए तुम्हें वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा लेकिन एक चीज मुझे पता है तुम्हें इस वीडियो को देखने में बहुत ही ज़दा मज़ा आने वाला है तो हो सके तो लाइक जरूर करना तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते है आप देखरे माहिनी के मर तो डेवन जो स्टार्ट हो चुआ है तो स्टार्ट होते हैं सबसे पहले मैंने आपने आस पास के देख की रहा था तब ही मिरे को विलेज नजरा गिया हूँ लेकिन सबसे पहले थोड़ी से वुड जमा कर लेते हैं यार यह कौन हो गया तो यह की जॉम भी था तो उसकी वज़े से मैंने इसे मार दिया लेकिन इस पर तो संकी कुछ एफेक्ट ही नहीं हो रहा है इस जेंगल में तो स्कुरेल्स भी है तो मैं बस उस विलेज के और जाही रहा था तब ही मेरे को पेड़ देख गया लेकिन यह तो डूटी नहीं रहा है लगता है कुछ ज्यादा ही मजबूत है फ्यू मॉमेंस लेटर डे टू तू तू थाजन यह लेटर फाइनली दो हजार साल के बाद यह पेड़ टूटा है तो सबसे पहले मैंने इस विलेज से एक बैट चूरा लिया क्यूंकि रात में तो बहुत फैंकर तरीके से जॉंबी स्पान हूंगे और साथ मैं मेरे को अदर काफी सारे हेबेल्स मिल गए तो सारे को मैंने कलclix कर ही रहा था तब ही एक जॉंबी ने मेरे ऊपर हमला करने के लिए आ दो जूंबी से बचा रहा था फिर हम दोने ने मिलकर वो जॉंबी को मार दिया यह तो गाड है, अच्व विलेजर्स का गाड है यह, तो इन जॉम्बिस से विलेजर्स को बचाता है, फिर उसके बाद मेरे को एक चेस्ट मिला और उसमें थोड़ी से वीट और कोल मिल गया, भई वो क्या है, लगता है बहुत बड़ा कैशल है लगता है, फिर मेरे वापस से मेरे को मैंने कलेट कर लिया, फिर मेरे पास जी इन सारे को मैंने ब्रैड में कनवर्ट कर दिया भाई इस गर में तो जॉंबी है लगता है उन जॉंबी इसने से इंफेक्ट कर दिया लगता है ये बहुत बड़ा के असल है और इसके पीछे तो काफी सारे बिल्डिंग्स भी है लगता है ये तो शहर है तो देखते देखते रात हो रही थी तो उनी की विलेज पर मैं एक घ कर दिया अभी ये विलेज भी बिल्कुल भी सेफ नहीं रही तो मेरे को इधर से निकल जाना चाहिए यार ये जॉंबी तो इधर भी आ गया इसको अभी तो मारना ही पड़ेगा पाई इस जॉंबी का हेल्थ तो बढ़ गया एक हाट तो इसका बढ़ गया भी लगता है जै तो पास में मेरे को कुछ गाई दिग गया तो वह उन्हें मार दिया तो फिर से रात हो रही तो मैं वापस से उस विलेज के उवर चला गया लेकिन है अभी इंदर जाना अच्छा नहीं हो सकता है चॉंबी तो ही तभी कुछ विलेजर्स के काड्स आ गया और उस चॉंबी को मार दिया अभी यह विलेज थोड़ी से श्रक्षित है इस विलेज में तो और भी कुछ खुट कर लिया तो मैं जब वापस से चोने के लिए जाही रहा था तभी मेरे उपर जॉंबी इस ने हमला कर दिया लेकिन जैसे दैसे उदर से भाग गया अगर मैं इन गार्ट को बुर्ट में बिठा लूँ तो यह मेरे मदद कर सकते हैं लेकिन यह तो बोड में बैठी नही लगता है गार्ड्स ने जॉंबिस को मार दिया है उदर तो जॉंबिस का हैड भी है तो उसे मैंने कलेट कर लिया फिर मैंने अपने सामान को लेकर उस विलेज से निकल गया क्योंकि यह विलेज बिल्कुल भी शोरक्षित नहीं है कभी भी जॉंबिस अटेक कर सकते हैं फिर मेरे को कुछ गाई लोग दिख गे थे तो उने मैंने मार दिया और साथ में मैंने कुछ फूट भी कलट कर लिया अगले दिन मैं उन जॉंबिस को हैट को पैन कर चिक कर रहा था कि क्या ये मुझे मारेंगे तो जॉंबिस का हेट का तो कुछ आसर ही नहीं हो रहा है, यह मेरे भाई साब, यह तो मुझा हादी हेल्थ खा गया, भाई मजग मजग में तो कुछ जादा ही हो गया, अगर एक और हिट लगा देता तो मैं मर जाता साइद, लगता है इनके हेल्थ के साथ साथ इनका अटेक बढ़ गया है, फिर मैंने वापस से कुछ और वोड जमा किया, फिर मेरे को एक रूइन पोर्टल मिना और उधर की चेस्ट से तो मेरे को गोल्ड की चेस्ट प्रेट और साथ में गोल्ड की हिलमिट भी मिल चुका था, तो उसे मैंने कलेट कर लिया, और साथ में मैंने एक वील्ड भी क्राफ्ट कर लिया, उसके बाद में इन बिल्दिंग्स को एक्सप्लोर करने चला गया, फिर मैं धीरे से उन घर के अंदर गया, तो इधर तो ऊपर जाने की एक स्टेर केस बनाया था, तो मैं ऊपर आ गया, लेकिन इधर तो चारो तरफ से मेरे को जॉंबिस की आ लिया, तो थोड़ी देर के बाद जॉंबिस का आवाज नहीं आ रहा था, तो मैं बाहर आ गया, तो मैं जैसे ही बाहर आया, कुछ जॉंबिस ने मेरे उपर भाएंग का तरीके से हमला किया, लेकिन जैसे दैसे मैं ने उन लोगों से बच कर आपने आपको एक कमरे में रहा था, क्योंकि इदर बहुत सारे जॉंबिस थे, इदर रहना तो बिल्कुल भी सेफ नहीं है, तो इसलिए उस बिल्डिंग के उपर से मैं खूद कर भाग गया, लेकिन मुझे क्या बता था कि नीचे भी जॉंबिस मेरे लिए इंतजार कर रहे थे, तो इदर से मेरे को क पागल हो रहे थे मेरे को मारने के लिए, भाई सब कितना भाइंकर आवास कर रहे हैं लोग तो बहुत सारे हो गया, फिर थोड़ी देर के बद मेरे को समझा गए कि इन से मैं बच नहीं सकता, इनको मेरे को मारना ही पड़ेगा, तो मैं इने मार रहा था, लेकिन मैं जितना मार रहा हूं उतसे जादा जॉंबिस और आ रहे थे भाई उस केव में क्या जॉंबिस का तीज़वरी उज़री है क्या इतने सारे कहां से आ जा रहे लगता है ये मेरे को मारने के बाद ही चोड़ने वाले है आकिरकार सुबह होई गई लेकिन ये जॉंबिस तो मेरे पीचे भागना पड़ेगा, फिर मैं उदर से बागते बागते काफी ज़दा धूर आगिया, तब ही मेरे को एक टूटा हुआ घर दिखा है, तो मैं उस गर के अंदर गया, तब ही मेरे को एक जॉम्बी की लाश मिली थी, लगता है इस गर में यही रहता है, शायद जॉम्बी इसने इसे मार दिया, तो मैंने उस लाश को तोड़ दिया और मेरे को कुछ सामान मिले उसके पास से, भाई इस गर में तो एक रेडियो भी है, और एक बर्ट्स नेस्ट भी है, और साथ में इदर कुछ सैंडबेक्स भी इसने रखा हुआ है लगता है जॉम्बी से फाइट करने के लिए इसने रखा है, फिर मेरे को एक बड़ा सा शेल्टावर जैसा दिख रहा था, तो उस तरफ में चला गया, तो मैं जैसे ही उदर गया कुछ जॉम्बी इसने मेरे उपर हमला कर दिया था और साथ में इदर कुछ जादा मेरे को मिल भी नहीं रहा था तो उदर से मैं भाग गया, फिर मेरे को एक अजीब टाइप का जंगल मिला है, उसमें एमिटिस्ट का शार्ट से आउट और उदर डेट कोरल भी है, काफी अजीब टाइप का ग्रीन है पिलता, तो मैंने खाकर देखा कि इससे क्या होता है, तो ज्यादा कुछ होआ नहीं, नॉर्मल सी है फिर उस घर के नीचे जाकर मैंने चेक किया, क्योंकि बहुत सारे जॉम्बिस का आवाज आ रहा था शायद यह इस घर का गैराज हो सकता है, इसलिए चेंस वेंस भी लगे रखे है फिर मेरे को एक मेडिकल बॉक्स मिला, जिसमें एक पीस ओफ क्लॉथ था और साथ मेरे को एक टूल बॉक्स मिला है, जिसमें इंगट, अल्यूमिनियम और रबबर शीट था फिर उस घर का मेरे को मिला था, तो उसके अंदर में गया आई, तभी दो जॉम्बी मेरे उपर अटक कर रहे थे, लेकिन उन्हें जैसे तेसे मेने मार दिया फिर मेरे को एक ट्रास भकेट बिला, और जिसमें कुछ स्टीक्स, कुछ सामान थे, सीट्स वगेरा तब ही अच्छानक सा यह एक जॉम्बी ने मेरे उपर हमला किया, भाई, सब बहुत बायिंग कर डामेज किया था, तुरहली दू हिट में यह میले को फुरा हेल्थ डाउन कर दिया था उसने, ओ भाई किसा और मुंस्ट इसने मेरे को मार दिया किया फिर से मेरे को काफी बड़े-बड़े बिलिंग्स मिलेते हैं लेकिन अंदर जाना तो खत्रों से खाली नहीं है इसलिए उसके बाद उसे निकल गया मैं लेकिन तब भी मेरे को एक पहाड मिला और उदर से मेरे को आईरेन की वोर दिख रहा था फिर मैं जैसे उस तरफ गया और मेरे को एक रिवीन मिला ओभाई इदर तो जॉंबी है भागो तो एक ही जॉंबी था तो उसकी वज़े से मैंने उसे मार दिया फिर मेरे को बड़ी सी पहाड मिले और उदर तो कोल और आईरेन तो बहुत सारे दिख रहे थे मेरे को तो मेरे को जितनी भी मिल रहा तो मैंने सब कुछ कलट करता गया फिर मैं उदर ही अपने लिए रहने के लिए एक चूटी सी जगा बनाया और साथ मेरे को जितनी भी आईरेन मिला था उसे स्मेल्ट कर रहा था उसके बद कुछ ढूंस जमा किया फिर मैंने अपने लिए आईरेन की चेस प्रेट आईरेन क पैंट और साथ मैं iron की helmet craft कर लिया उसके बद उसे पहन लिया मेरे पास और दो iron बजिते तो मने एक swawd craft कर लिया फिर अधर से निकल लिया लेकिन अभी इस पहड में मेरे को काफी सारे swords दिख रहे थे तो मैं collect करता गया फिर से मैंने अपने iron को smelt करने के लिए रच दिया फिर मैं iron boots को craft करकर अपना armor को complete किया और साथ मैं मैं iron tools भी craft कर लिया तो मैं जब ors को collect कर ही रहा था तब ही बहुत सार जॉंबिस ने मेरे उपर हमला कर दिया तो काफी सारे थे उसकी वज़े से मेरे को उदर से भागना पड़ा फिर मैं नीच चाहिकर सबसे पहले एक water bucket craft किया उसके बाद मेरे को कुछ गाई दिख रहे थे तो उन्हें मैंने मार दिया तो काफी जदे देर भागते रहने के बाद मेरे को एक लाल कर रहर की बड़ी सी टावर मिले थी तो उस तरफ में चला गया लेकिन मैं जैसे उदर पहुंचा कुछ जॉंबी से मेरे उपर हमला कर दिया था लेकिन उन्हें मैंने मार दिया समझ में नहीं आ रहा है यह कौन सी जगह है लगता हूपर भी जॉंबी से यह क्या विंडिंग मिशिन इसके अंदर ग्लास बॉडल से कुछ स्ट्रिंग से विंडिंग मिशिन के अंदर चिप से और साथ में दर डी कॉंपोजिंग बैक पैक भी है तो इसे मैंने उठा लिय कुंँख भी कोब्रोल सब्सक्राद या करेए मिशियील में पैंने सकता हूँ ऑगर यह मैं पहन लूगा तो मेरा इंवेंट्रे और ज्यादा बढ़ जाएगा फिर इस बेक पेक के अंदर मेरा जो बीकर के सामान है उसको मैंने इसके अंदर रख दिया फिर इसे collect करना गए तो सारे समान वापस से आ गए तो मैंने को जादा कुछ समझ में नहीं आये था तो मैंने उदर ही उसे छोड़ दिया फिर मैं उपर गया उदर और कुछ zombies थे हैं उन्हें भी मैंने मार दिया फिर से में एक और decomposing backpack मिला तो उसे मैंने collect कर लिया और उपर जाने के बाद में एक toolbox मिला जिसके अंदर एक ingot था फिर मेरेको ऐक चेस्ट मिला जिसके अंदर एक lover था फिर काफी जादा उपर जाने के बाद उदर मेरेको एक military cargo मिला मैं उसे open करने की कोशिश कर रहा था लेकिन वो open तो हो ही नहीं रही थी तो मैंने उसे तोड़ने की कोशिश किया ताकि उसमें से कुछ gun वगरा मेरे को मिल जाए a few moments later day two two thousand years later finally काफी जादा देर के बाद ये टूटा था लेकिन मेरे को कुछ भी नहीं मिला इसके अंदर से तो मेरे को लगा gun one मिल जाएगा लेकिन कुछ भी नहीं मिला इदर से तो फिर मैं और भी ओपर गया लेकिन उदर भी कुछ खास सामान नहीं थे लेकिन उदर एक चेस्ट थी जिस में मिरेको एक backpack मिल गया तो मैंने उसे collect कर लिया और साथ में मैंने उसे पहन भी लिया मैंने इस backpack को पहन तो लिया लेकिन इसे use कैसे करते बहुत को समझ में नहीं आ रहा लेकिन जैसे तेसे उदर से मैंने भाग कर निकल गया मैं एकदम उल्टे पैर से उदर से बाग गया फिर मैंने को एक और उसी तबillar की बिल्डिंग दिखी थी तो उसे भी मुनने लूट लिया उदर से मिरको एक पाईप मिला और साथ में एक crowbar मिला था फिर मेरे को एक घर मिला और मैं उसके अंदर गया था उदर के chest से तो मेरे को एक vodka के bottle मिली थी तो मैंने उसे ले लिया और पी कर कर चेक किया कि इससे क्या होता है कुछ नौसी effect लग गया मेरे उपर और ये क्या हो रहा है भाई लगता है जैसे पीते है ऐसा हो गया शायद भाई ये किया भाई पूरा screen हील जा रहा अगर इस time पर कोई zombie भाई भी मार देगा तो मेरे को आराम से मार सकता है जब तक ये effect कम नहीं हो जाता तब तक मेरे को इदर ही रहना पड़ेगा तो finally ये effect तो खतम हो गया लेकिन मैं अभी सो नहीं पा रहा क्यूंकि इदर बहुत सरे zombie spawn हो गये इस गर को तो पूरी तरीके से zombie ने घेर लिया लेकिन जैसे तेसे मैं उपर आ गया लेकिन zombie सिदर भी आ जा रहे तो मैं जल्दी से उदर से भाग गया रात की वज़े से काफी सारे zombies मेरे पीछे पढ़ गये थे लेकिन मैं जैसे तेसे उदर से बच कर सोग गया डे लेवन को मेरे को एक पॉलर बियर मिला लेकिन इसे मैं अपने साथ लेकर नहीं जा सकता अगर लेकर गया तो इसे जॉंब इसका चबा देंगे फिर मेरे के कुछ अजीब से ब्लॉक्स मिले थे मैंने तो माइनक्राफ्ट में आज तक ऐसा ब्लॉक्स देखा नहीं फिर मैं चली रहा था आचानक से में डैमेज लेना स्टार्ट किया वह उतना जादर डैमेज दे रहा कि मेरा आदी हेल्थ इसने खर लिया लेकिन मेरे को पता ही नहीं चला कि किस वज़े से में डैमेज ले रहा था लगता ही यह जगा कुछ पोईसप वईज का ना स्टार्ट किया है और मैंने देखा कि वो कुछ radiation कुछ है वो radiation की वज़े से मैं damage ले रहा था फिर मैंने दूसरे रास्ते से उदर गया लेकिन मैं जैसे ही उदर गया buildings के अंदर बहुत सारे zombies थे और उपर से आगे मैं नहीं जा सकता है शायद ये पुरा radiation हो चुका है इदर और जैसे ही मैं उदर जा रहा हूँ काफी जादा damage हो रहा है लगबग आदी health मेरा खतम हो जा रहा है उन zombies को पता चल गया कि मैं इदर हूँ और वो लोग तो उपर से खूद कर आ रहे थे इदर रहना बिल्कुल भी safe नहीं है इसलिए मैं डर कर इस घर के अंदर चला गया लेकिन मैं जैसे ही गया उदर तो दो spawners थे फट से मैंने उसे तोड़ दिया और रास्ते को block कर दिया लेकिन इदर भी पूरे के पूरे zombies थे वो मेरी तरफ नहीं आ पर रहे थे तो उसी का फाइदा उड़ा कर मैंने उनको मार दिया फिर उदर मेरे को एक anvil मिला है उसके बद मैंने उपर गया उदर भी zombies थे लेकिन ये की था उसकी वज़े से मैंने उसे मार दिया लेकिन इस घर में ज़्यादा कुछ loot वार तो है ही नहीं फिर उपर भी दो spawners थे तो उन दोनों को मैंने तोड़ दिया फिर मैं और भी उपर जाकर देखा उदर तो बहुत सारे zombies थे और मेरे उपर भैंकर तरीके से हमला किये थे तो मैं डर कर और भी उस ladder से उपर चला गया लेकिन उदर भी zombies मेरे पीछे नहीं चोड़ रहे थे लेकिन ये कीता हो उसके वज़े से मैंने उसे मार पाया लेकिन बहुत जादा health खाली है थे इन लोगने लगता है उसके अंदर भी zombie है मेरे को आवाज आ रहा है लेकिन उसे मैंने मार दिया ओ भाई साब इन building में तो बहुत सारे zombies है और उपर से इस building से दोनों तरफ radiation की effect है इस तरफ में मैं जा रहा हूं तो radiation लग जा रहा है उस तरफ भी radiation है मैं तो एकदम बुरा फस गया थोड़ी देर होने के बाद फिर से मैं नीचे गया उदर जितने भी zombies हैं उनको मारने की कोशिश कर रही रहा था लेकिन वो बहुत सारे थे तो फिर से मेरे को भागना पड़ा लेकिन zombies भी मेरे जैसे ladder से उपर आ रहे थे तो मैंने उस ladder को अई तोड़ दिया मैं तो इदर से बचने की रास्ता ढूंडी रहा था तब भी blood moon हो चुका है मेरे को तो बिल्कुल भी विश्वास नहीं हो रहा अभी मैं कैसे इस blood moon में survive करूंगा और आगे पीछे दोनों तरफ radiation है और बहुत सारे नीचे zombies है वैसे भी हम blood moon में सो नहीं सकते लेकिन मैंने एक बार try किया कि क्या मैं सो सकता हूं तो मैं सो भी नहीं पा रहा था फिर मैंने एक tower बनाया और जितना उपर जा सकता हूं उपर चड़ गिया आज का तो मेरा यही plan है बचने का उस building में तो बहुत सारे zombies है भाई इस तरफ तो radiation है बहुत सारे zombies आ रहे है मेरों को मारने के लिए इस type के zombie को मैंने अभी तक देखा ही नहीं यह कुछ अलग लग रहा है या फिर यह blood moon पे spawn होते ऐसा भी हो सकता है वो zombie तो पुरा suit wood पैन कर आया है तो finally अभी सुबह होने ही वाली है और blood moon जो है end हो चुका है तो कैसे भी करकर मैंने इस blood moon को survive कर लिया फिर मैं नीचे आया उदर एक zombie था तो उसे मैंने मार दिया लेकिन दिक्कत यह है कि इदर अभी भी बहुत सारे zombies है तो left side से मैं कूदने की सोची रहा था लेकिन उदर तो बहुत सारे zombies है और साथ में creepers भी spawn हो गए यह कि दिर से आये मेरे को बिल्कुल भी पता ने अभी यह तो direct fat जाएंगे जैसे ही मेरे को देखेंगे तो बहुत ज़द मुश्किल होगा अभी तो मेरे को मार कर नीचे से ही जाना पड़ेगा कुछ और रास्ता भी नहीं है इदर भी zombies मेरे लिए इंतिजार कर रहे है और उपर से इदर तो radiation का effect भी है ओ भाई साथ यह तो पूरा मेरे इंतिजाम करके रखे है पूरे चारों तरफ से यह लोग मेरे को घेर लिए तो मेरे को तो इन zombies को मार कर ही बाहर जाना पड़ेगा तो दो block की height रखकर मैं उनको मार रहा था blood moon की वज़े से इदर तो बहुत सारे zombies spawn हो गए फिर मैं नीचे वाले zombies को मार ही रहा था तब ही बाजू वाले कमरे में मेरे को यह chest दिखा उस chest है तो मेरे को दो iron की chest plate मिल चुके फिर मैं थोड़ी दिर इदर ही रहने का decide किया क्योंकि बहुत सारे zombies है नीचे और साथ मैं मेरे पस जितने भी iron थे उससे मैंने smelt करने के लिए रख दिया लेकिन यह जगा भी बिल्कुल भी safe नहीं है क्योंकि यह zombies ladder से उपर चड़ सकते है तो उदर मैंने एक block रख दिया ताकि वो उपर ना आ सके और जितने भी है उनको मैं मार रहा था मेरे पस तो बहुत सारे hebel से तो जितने भी मैं breadcraft कर सकता हूँ मैं सारे को breadcraft कर लिया तो left side से निकलने के कोशिश करी रहा था और इदर भी radiation है अल्मूस्ट चारो तरफ से तो यह zombies और यह radiation ही block करके रखे है इदर से भागना तो बहुत मुश्किल होने वाला है और उपर से रात हो गई और इदर भी zombies spawn होने लग गए उपर से इन zombies के वज़े से मैं सो भी नहीं पा रहा हूँ इदर भी safe नहीं क्योंकि यह zombies spawn हो रहते इसलिए मैं उपर जाकर सो गया day 13 को भी यह zombies बिल्कुल भी कम नहीं हुए चारो तरफ से यह zombies इदर ही है जैसे मैं नीचे उत्रूंगा मिरको तो उपर ही बेज देंगे डायरेक्ट और उपर से यह radiation शायद यह radiation ही मिरको खतम कर देगा उसके बाद finally मेरे दिमाग में एक idea आया कि मैं blocks लगा कर इन से दूर जा सकता हूँ भाई साब इस building में तो बहुत सारे zombies है तो जैसे तेसे उन जॉंबी से बच कर मैं इस पानी के अंदर कूद गया फिर मैं जितना तेज बाग सकता हूँ उदर से भागते बागते चला गया तब ही मिरको एक bridge दिखा तो मैं उस bridge के उपर चड़ गया तो ये bridge कीस तरफ जाता है ये बाद तो मिरको पता ने लेकिन मैं सीधा चलता गया तब ही मिरको कुछ building से से दिख रहते तो उस तरफ में चला गया तो ये तो एक village है अभी तो थोड़ी दिर में रात हो जाएगा मेरे सबसे आज किरात इदर ही बिता लेना चाहिए ये घर तो एकदम आदा कटा हुआ है इदर तो बहुत सारे booksells है लेकिन village तो बहुत बढ़िया है एकदम काफी महेंगा village है लगता है मेरे सबसे इस village में मैं safe हूँ क्योंकि guards भी काफी अमीर है काफी अच्छे आर्मर वार्मर भी पैन के रखे है भाई घर तो इतना बढ़िया बना के रखा है और chest के अंदर तो कुछ है ही ने एकदम खाली है अन्वील है भाई सब क्या क्या चीज़ है इसके पास तो लेकिन chest पूरा खाली रखा है भाई ये क्या है ये तो pumpkin के seats रखा है ओ भाई ये क्या हो गया लगता है zombies ने इदर भी हमला कर दिया भाई दो बिनिट शांती से रहने नहीं दे सकते तो zombies इस village पे भी हमला कर चुके तो मैंने अपने आपको एक घर के अंदर बंद कर लिया और सोने की try कर रहा था लेकिन बहुत सरे zombies है उसकी वज़े से मैं सो भी नहीं पा रहा हूँ थोड़ी देर के बाद मैं उस गर से बाहर आ गया लेकिन इदर तो बहुत सरे zombies मेरे पीचे पढ़ गये थे तो मैं तो इदर से भागने की सोची रहा था लेकिन बाहर तो और भी zombies है तो मैं फिर से इन विलेजर लोगों के घर के अंदर चला गया और अपने आपको बंद कर लिया फिर मैं उस घर के ऊपर चड़ कर देख रहा थे कि बाहर आलत कैसा है तो भाई साब इदर तो इतने सारे zombies है वो भाई यह तो लाइन पर आते ही जा रहे भाई आज तो ब्लेड मून भी नहीं यह इतने सारे zombies कहां से आगे मेरे को तो लग रहा था कि यह विलेज बिल सब्सक्राइब लिया जितना जादा अधर में रुक रहा हूं उतना ज्यादा zombies इदर तो स्पान हो रहे और उपर से तो बहुत दूर दूर से zombies आ रहे तो फाइनली सुबह हो चिका है लेकिन अभी भी zombies कम नहीं हुए लेकिन पीछे के साड़ उतने zombies नहीं थे तो मैंने जल zombies ने तो दो मिनिट में सब कुछ उल्टा कर दिया सच में बोलूं तो इस विलेज को चोड़ कर मेरे को जाने का बिल्कुल भी मन नहीं हो रहा लेकिन zombies ने इदर कुछ भी नहीं बजा के रखा है ये जगह बिल्कुल भी सेफ नहीं रहा तो उदर से मैं भागता भागता फूद्ड करना है मेरे को तब भी मेरे को एक विलेज नजर आया और साथ में एक आदा क accents अगर तो सब्से पहले मैं ये इस विलेज को लूट लिया फिर रात होने से पहले से महीं इस विलेज से निकल गिया क्योंकि मैं अगर इधर रुखुंगा तो इधर जितने भी भी मैं ice temple देख रहा हूँ, उसके बाद मैंने इसके अंदर गया और सबसे पहले छेक किया कि कोई zombie बगर है तो है नहीं, फिर मैं blocks तोड़ते तोड़ते नीचे गया, मैं जब आराम से blocks तोड़ते तोड़ते नीचे जाई रहा था, तब ही कुछ snow blocks उस pressure plate के उपर पढ़ गये, फ फिर उदर से मैं एकदम बिना पीचे दे के भागता भागता चला गया, तो वापस से मैंने उसी village के अंदर जाकर एक घर में सोग गया, डे 15 को वापस से मैंने village को loot रहा था, तब ही मेरे को इस village के अंदर से एक chest मिला, जिसमें काफी आचे से bread और potato emeralds भीते है, फिर मेरे पस जितने भी meat था उन सारे को मैंने cook कर दिया, उसके बाद उस village से निकल गया, तब ही मेरे को कुछ pigs मिले थे तो उने मैंने मार दिया, थोड़ी से आगे जाने के बाद मेरे को वापस से कुछ buildings दिखे थे, तो उसके अंदर क्या है चिक करने के लिए मैं उधर चला गया, लगता ही ये एक society है, काफी अच्छे buildings है और trees views भी है, लेकिन इस बार मैं बिल्कुल भी अंदर नहीं जाना चाता था, क्योंकि पिछले बार जो हुआ मेरे को पूरा याद है, तो इसलिए मैंने बार से ही उनका chest को loot लिया, थोड़ी देर में राध हो गई थी, लेकिन मैं सोने ही पा रहा था, क्योंकि इदर बहुत सरे zombies थे, तो इदर जादा दर रुकना बिल्कुल भी safe नहीं है, इसलिए मैंने जल्दी से पानी के अंदर कूद गया, और उदर ही सो गया, तो सुबह मैंने वापस से उदर देखा, लेकिन बहुत सरे zombies घर के अंदर spawn हो चुगे हैं, फिर मेरे को पानी के अंदर एक passage मिला, जिसके अंदर बहुत सरे zombies हैं, और साथ में उदर कुछ railway system भी लगा रखा है, शायद ये उन buildings के पास लेकर जाता है, फिर और जादा पास जाने का बद मेरे को zombies का अड़ा मेरा, लेकिन उदर कुछ जादा ही zombies है, तो मेरे को आडल मिल चुका था, तो उसे मैंने collect कर लिया, अगर एक horse मिल जाएगा तो और जल्दी में explore कर सकता हूँ, मैं उस गर को जब लूटी रहा था तब ही एक zombie ने मेरे उपर हमला कर दिया, उपर से मेरा sword भी टूट चुका है, लेकिन उदर एक ही zombie नहीं थे हैं, और भी बहु बिलिंग्स के अंदर तो कुछ जादा ही zombies है, मैंने बस थोड़ी सी आगे ही क्या गया, zombies ने तो मेरे पीछे पढ़ गए, तो कुछ जादा ही हमला कर रहे थे, तो उदर से मेरे को भागना पड़ा, मेरे यसाब से इन बिलिंग्स को explore करने का plan drop कर लेना चाहिए मेरे को, नह मैंने कुछ wood कलट किया, लेकिन यदर भी zombies मेरे पीछे तो नहीं चोड रहे थे, तो एक दो ही था है, तो इसलिए मैंने उन्हें मार दिया, फिर मेरे को कुछ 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 कुट्टे मिले, लेकिन मेरे पास bones थे इने उसे tame करने के लिए, नहीं तो इन कुट्टों को बहुत फिर मेरे को एक sheep मिली थी, तो उसे मैंने मार दिया, लेकिन तब ही मेरे screen में कुछ pop हुआ, मेरे को लगा blood moon हो गया, तो मैंने जिल्दी से जिल्दी अपने लिए एक शोरक्ष तेरिया बनाया, फिर मैंने बिना देर किया, उदर ही जिल्दी से सोग गया, लेकिन मेरे जब कुछ जांबी इसने मेरे उपर हमला कर दिया, लेकिन मैंने जैसे जैसे उदर से भाग गया, उदर से बाग कर मैं काफी ज़ादा दूरा गया, लेकिन एक प्चा मेरे पीचे आ गया, लेकिन मेरे को खतम करने के लिए ये बच्चा ही का ला干 ऴी था, तो मैंने जल्दी से बैग में तो एक बेस्बॉल बैट भी है चलो जॉंबिस को मारने के लिए काम आएगा तो मैंने ले लिया और थोड़ी से आगे जाने के बाद मेरे को एक ब्रीज दिखा है लेकिन उदर बहुत सारे जॉंबिस पॉन हो रखे थे और कुछ तो मेरे पीचे भी पढगे तो मैने जल्दी से उदर से भाग गया डे 19 को मेरे को एक घर दिखा तो उसके अंदर मैं गया उस घर के अंदर तो एक सीक्रेट रास्ता भी है फिर मैं नीचे जाकर चेक किया कि उदर थोड़ी दिया, थोड़ी दिर में वो जॉंबी विलिजर क्योर हो गया, तो उसे में आर्मरर का जॉब दे दिया, और साथ में मैंने उससे कुछ ट्रेडिंग भी किया, लेकिन और ज्यादा करने के लिए मेरे पास एमरेल्स नहीं थे, अगर मैं इसे रैंक अप करता हूं तो ये मेरे को डायमेंट की आर्मर दे सकता है, अगले दिर मैंने वोपस से इस विलेज में गया है, ताकि मेरे को कुछ सामान मिल जाए, फिर तब ही मेरे को एक और आइस टेंपल मिला, लेकिन इसके अंदर जाना बिल्कुल भी सेफ नहीं है, क्योंकि पीछले बर मैं एकदम म भागना वड़ा, मैं जब बाहर आया, तब ही बिरको कुछ TNT फटने का आवाज आया, लगता है अंदर जितने भी TNT है उस सारे फट गए, अच्छा हुआ मैंने उसके अंदर नहीं गया, वरना मैं मर जाता, थोड़ी सी और जादा आगे जाने के बाद बिरको एक और विल और क्या क्या बना के रखे इन लोगने, वैसे विलेज तो बहुत ही बढ़िया लग रही है, लेकिन रात होने से पहले मेरे को इस विलेज को लूट कर निकल जाना चाहिए, नहीं तो उन जॉम्बिस को दो मिनिट नहीं लगेंगे इसे बरबात करने में, इन लोगने तो इ इसको बरबात करना में नहीं चाहता हूं, फिर तब भी मिरको एक शिप्रेक मिली, एक चेस्ट से तो मिरको काफी सारे फुड मिल चुका तो इसे मैंने कलरट कर लिया, दूसरे चेस्ट में तो मिरको कुछ एमरेल्स, आईरेन और साथ में दो डायमेंड्स मिल चुके थे है फिर मैंने जल्दी से एक डायमेंड्स वाट क्राफ्ट कर लिया, फिर मैं और को वापस से एक बड़िया से घर मिला, लेकिन उसके अंदर से तो मिरको बहुत सारे जॉंबिस के आवाजे आ रहे थे हैं, जॉंबिस का नाम लिया प्रेकट हो गया, फिर मैंने धीरे दीरे उ अधर काफी सारे बुक्स भी है जो भी रेशीपेज से वो सारे देख कर बना सकते हैं लगता है सारे जॉंबिस इसी कमरे के अंदर है तो मैंने जल्दी से उस दरवजा को खोल दिया और भाग गया उदर से मैं धीरे दीरे उन जॉंबिस को बाहर बुला कर उनको मार रहा था लेकिन मेरे से जादा उन लोगों ने मेरे को जादा मार दिया तो उसकी वज़े से उदर से जान बजा कर भागना पड़ा मेरे को लेकिन वो तो मेरे पीजे छोड़ी रह रहते फिर मैंने उनने मार दिया फिर मैंने वापस से उस गर के अंदर गया लेकिन उदर और को जॉ जॉम्बी इसका हेल्थ तो चार हाट बढ़ चुके है, इन लोगों का हेल्थ तो बढ़ता ही जा रहा, उदर मेरे को एक मेडिकल बॉक्स मिला और उसके अंदर एक सीरिंग ड्रग था, तो इससे क्या होता है ये चेक करने के लिए मैंने उसे ले लिया, लेकिन तभी कुछ न बाक्टरी मेरे को बिल्कुल भी सेफ नहीं लग रही है, और उपर से इस एफेक्ट से अंदर जाना मतलब मौत के मुह के अंदर जाना जैसा है, थोड़ी दिर में एफेक्ट खतम हो चुका है तो उसके अंदर में गया, तो मैंने जैसे उस फैक्टर के अंदर गया, मेरे सा कर रहा था कि उसके नीचे क्या है, लेकिन उदर कुछ तो एफेक्ट ऐसा हो रहा है कि मेरे को ठीक से दिखाई नहीं दे रहा, फिर मैंने चेक किया कि दूसरे कमरे में क्या है, इसके अंदर से तो मेरे को कुछ ब्लेज रोट्स दिखे थे, लगता है ये फैक्टरी के मेरे को एक साइन बोड मिला है, और उसमें 400 LB लिका है, इसका मतलब क्या है ये तो मेरे को पता ने, लेकिन मैं उस तरफ चला गया, थोड़ी सी आगे जाने का बद मेरे को एक घर दिखा, लेकिन अंदर से बहुत सारे जॉंबिस की आवाजे आ रहे थे, तो उदर से मेरे क भागना पड़ा, उदर से भागते बहुत में काफी जादा धूर आ गया, लेकिन जॉंबिस मेरे पीचे नहीं चोड़े थे, उपर से रात भी हो चिकीते और बहुत सारे जॉंबिस मेरे पीचे बड़े थे, तो मैंने एक बड़ा सा टावर बना कर ऊपर चाड़ गिया, मे तो आते ही जारू फ़िए खतम ही नहीं हो रहे। इनको मारते मारते में खुद तक गया। फिर मैंने जल्दि जल्दि से टारेक्ई ऊपर चल गया और उन्हें आने से रोक लेगा खे it फिर आराम से उस चेस्ट को लोटा या। उसमें कुछ भी काम का सामान नहीं था वैसे तो उदर से मेरे को एक basic gun kit मिला है लेकिन उसे use कैसे करते मेरे को पता ही नहीं चल रहा तो थोड़ी दिर के लिए मैं इधर safe हूँ मेरे पस बहुत सारे potatoes है उन सारे को मैंने cook करने के लिए डाल दिया फिर सारे potatoes cook काने के बद मैं उदर से निकल गया फिर मेरे को एक घोड़ा दिखा और उसे में tame करने की कोशिश करी रहा हूँ लेकिन वो तो मानी नहीं रहा है और उपर से मेरे पस hay bales भी नहीं है अगर होता तो इसे में tame कर सकता था फिर मेरे को कुछ coal मिला है उसे मेंने collect कर रहा था लेकिन तब भी एक zombie के बच्चे ने मेरे उपर बहुत भायंकर तरीके से attack किया लेकिन जैसे तेसा उसे में मार दिया और वापस से रात हो रही थी और zombies तो पहले से ही मेरे पीचे पढ़ गए तो मैं भागते भागते काफी जादा दूर आ गया और सो गया अगले दिन मेरे को एक village मिला और इनकी chest से तो मेरे को कुछ breads मिल गए और साथ में एक बड़ा सा cave भी अंदर जाना तो बिल्कुल भी safe नहीं है तो मैंने देखा भी नहीं उदर और उदर से चला गया तो तब मेरे को समझ में आ गया कि ये तो ocean monument है अगर ऐसे armor पर मैं उसके अंदर जाओंगा तो वो मेरे को कुद्टों की तरीके से मारेंगे इसे मैं अभी नहीं कम से कम जब diamond armor मिल जाएगा तब मैं ऐसे explore करूंगा लेकिन तब ही उस elder guardian ने मेरे उपर mining fatigue की effect दे दिया तो उसकी वज़े से मैं अपनी bed को ही नहीं तोड़ पा रहा हूँ फिर finally काफी ज़दा देर के बाद मेरा bed तूट चुका है तो मैं आगे चला गया फिर मेरे को एक घर मिला और उसे लूटने के लिए में अंदर गया ही और एक zombie ने मेरे उपर हमला कर दिया लेकिन उससे पहले ही मैंने उसे मार दिया और अंदर गया तो अंदर एक तो creeper मेरे लिए बैटा है लेकिन वो खुदी explode हो गया फिर मैंने chest को लूटा और उस chest में मेरे को एक mini gun मिल चुका है भाई final कुछ तो काम की चीज मिली है अभी मैं zombie से एकदम अराम से लड़ सकता हूँ अभी तो बहुत मजा आएगा फिर मैं उसे use करने की try कर रहा था लेकिन वो चल ही नहीं रही है ये gun तो बस घूम रही है इससे तो bullets ही नहीं आ रहे शायद इसके अंदर bullets ही नहीं है भाई मिला तो मिला एक gun मिला लेकिन उसके अंदर bullets ही नहीं है लगता है अभी मेरे को bullets ढूनने पड़ेंगे फिर मेरे को एक असली वला पिलेजर आउट पोस्ट मिला तो उस तरफ में चला गया उसे लूटने के लिए मैं अंदर जाई रहा था लेकिन अचानक से मैं एक स्नो की अंदर चला गया तब ही कुछ zombies ने मेरे उपर हमला कर दिया फिर में जैसे तैसे उपर आगया और blocks लगा कर वोने उपर आने से रोक दिया लेकिन इदर आना बिल्कुल भी worth it है क्योंकि इदर full griffer का armor set है और साथ में कुछ bullets, rifle और एक बड़िया सी sword और तो और मेरे को एक two time of undang मिल चुका है मेरे को तो खजाना मिल गया ओ भाई साभी, ये sword कितना जादा बड़ा है ये तो एक दब zombie का height से भी जादा है और साथ में armor का design भी बहुत तकड़ा है तो सारे चीजे लेने के बाद मैं उदर से निकल गया हूँ फिर बचने के लिए मैं एक village के और जाई रहा था लेकिन तब ही ride start हो गया तो मैं उस village से भी काफी ज़दा धूर भागते भागते आ गया लेकिन ये बच्चे तो मेरे पीचे ही थे फिर मैंने उन्हें मार दिया ओ भाई साब ये गर तो पूरा एकदम डू भी गया डे टॉन्टिनेंट को मेरे को एक ship rack देखी उदर से मेरे को iron, emeralds, lapis, lazily मिल गया और साथ में मेरे को एक globe भी मिल गया फिर मैं वापस से उस village के और गया फिर उदर मेरे को कुछ villagers दिखे मैं उनको मारने के लिए जाई रहा था तब भी मेरे को को सामान देखे उदर तो मेरे को एक diamond की helmet मिल चुकी है फिर मैंने अपने helmet को निकाल कर उस diamond helmet को पहन लिया फिर मैंने इन village लोगों को मारा ओ भाई ये खोन है इसे तो मैं पहली बर देख रहा हूँ उपर से तो इसने मेरे पीचे creepers छोड़ दिया काफी ज़दे दूर भागने के बद उन creepers ने मेरे पीचे छोड़ दिया और जो अभी भी मेरे पीचे कर रहे थे उन्हें मैंने मार दिया फिर finally मैंने उसे भी मार दिया लेकिन ये लोग वापस से सैना लेकर आ गए भाई अभी ये को नया है अभी ये क्या कर सकता ये भी पता ने मेरे सब सिधर से भाग लेना चाहिए तो मैं भागते भागते इन बिल्डिंग्स के और चला गया लेकिन उदर तो कुछ जादा ही जॉंबिस मेरे लिए इंतजार कर रहे थे तो उदर से भी मेरे को भागना पड़ा भाई मेरे को समझ में नहीं आ रहा कि मैं डर क्यूं रहा हूँ मेरे पस तो इतना बड़िया स्वाड है और उपर से इतना अच्छा खासा आर्मर भी है ओ भाई सब तो भाई भागना पड़ेगा मेरे को तो मजग मजग में इसने तो अल्मुस्ट मेरे को मारी देता भाई सब आधी हाट पर आगिया में तो फिर मेरे को लावा पूल मिलना थे तो मैनने लावा कलट कर लिया इससे मेरा थूड़ी से मदद हो जाएगा उनको मारने में फिर मेरे पिलेजर लोगों के उपर लावा डाल दिया लेकिन यह पिलेजर दे उते हो लावा से बचकर मेरे पीछे पढ़ गयए फिर भी कैसे भी करकर मैं इने मार देता हूँ मेरे को तो लग रहा था कि राइड अभी खतम हो गया लेकिन वापस तो ये लोग फिर से सेना लेकर आगे और तो और इस बार वो creeper वाला इंसान भी आया है फिर मैंने देखा कि ये creeper शोड़ने वाला इंसान आकेला है तो इसे मैंने मार दिया फिर मैंने एक ravager से पंगा ले लिया और वो तो पागल की तेरी केसे मेरे पीचे पड़ गया ओ भाई साब भागो भाई भागो मेरे को तो कुछ नहीं चाहिए भस में तो भाग रहा हूं इदर से भाई एक बर बस शोड़ तो बे इस विलेज बे कभी आओंगा ही नहीं भागो ओ भाई ये तो अभी भी मेरे पीचे पड़ा है और तेज भागना पड़ेगा ओ भागवान बस एक बर इस से बचा ले तो भागवान ने मेरे सुन लिया और इस रैवैजर ने मेरे पीचा करना छोड़ दिया ओ भाई सब बच गया मेरे को तो लग रहा थे कि यह अज मेरे को मारी डालेगा Day 31 को मेरे को एक बड़ा सा Ice Tower मिला उसके उपर जाने के लिए शायद रास्ता भी है लेकिन उदर काफी सारे Zombies भी हो सकते है फिर पास मेरे को एक Building दिख रहती तो उसके अंदर में चला गया लेकिन उसके अंदर तो Zombies थे तो उने मेने मार दिया लेकिन उदर बहुत सारे Zombies थे तो उदर से मेरे को भागना पड़ा Day 32 को मेरे को एक और अमीर विलेज मिला तो उसे मेने लूट लिया इस विलेज से तो मेरे को कुछ Brats मिल गये और जादा कुछ खास नहीं है फिर इस विलेज से में चला गया फिर मेरे को एक और विलेज मिला लेकिन अंदर जाने से पहले ही कोछ Zombies मेरे उपर हमला कर दिये थे फिर मेरे उने मारी रहा था लेकिन कोछ जादा ही Zombies आगे तो उदर से मेरे को भागना पड़ा उपर से राद भी हो रही थी तो चूपने के लिए मैंने एक जगा बना लिया उसके बद मैंने एक चेस्ट बनाया और मेरे पस बहुत सारा खाना था तो उसके अंदर मैंने रख दिया Day 33 को मैं Diamond Mining करने के लिए चला गया मैं अब अब स्थोड़ी से माइन करते नीचे आया ही था और बहुत सारे जॉंबिस का वज़े आ रहे है ओ भाई इदर तो सच में बहुत सारे जॉंबिस है और उपर से इनका हल्थ तो बहुत जादा हाट्स बढ़ चुका है अभी तो इनका हल्थ अल्मोस्ट डबल हो चुका है फिर मैं डर कर उदर से उपर आ गया थोड़ी देर के बाद उदर मैं वापस गया शायद जॉंबिश डी स्पॉन हो जाएंगी ये सोचकर लेकिन कलती से मैं खुद ही उसके अंदर गिर गया फिर मैं जैसे तैसे उदर से भाग गया फिर मैं डाइमेंड्स माइनिंग करने के लिए नीचे जाई रहते तब भी मेरे को डाइमेंड्स मिल चुके लेकिन जादा ने सिर्फ चारी डाइमेंड्स मिलेते लेकिन डाइमेंड्स तो डाइमेंड्स होते तो मैंने उन्हें कलट कर लिया देर थाटी सिक्स की एंड तक मेरे को 15 डाइमेंड्स मिल चुके है तो मैंने अपने लिए डायमेंड की स्वार्ड, डायमेंड की पिकेक्स, डायमेंड की एक्स और साथ में डायमेंड की शवल भी क्राफ्ट कर लिया फिर वापसर डायमेंड माइनिंग के लिए लग गया तो फाइनली काफी ज़्यादा दियर तक माइनिंग करते रहने के बाएद डे 38 को मेरे को 32 डैमेंड्स मिल चुके थे तो मैं अपने लिए डैमेंट की चेस्ट प्लेट, डैमेंट की हिलमेट, डैमेंट की लेगिन्स और साथ मैं डैमेंट की बूट्स भी क्राफ्ट कर लिया फिर मैंने जिल्दी से उसे पहन भी लिया मेरे इस अब से अभी मैं इन जॉंबिस से लड़ सकता हूँ तो अब से मैं इन जॉंबी से भागने नहीं भलकी इनको मारने वाला हूँ भले ही इससे मेरा जानी क्यों न चला जाए अभी तक में रखो भगाये ना, अभी मैं इनको भगाऊंगा मैं जब माइनिंग कर रहा था तब मैं रेको 3 रूबी मिले हैं लेकिन इससे क्या होता कुछ पता ही नहीं पिकेक्स भी क्राफ्ट ने कर सकते, एक स्वार्ड भी क्राफ्ट ने कर सकते इससे मैं जब बाहर आया था तब एक जॉंबी मेरे लिए इंतजार कर रहा था तो मैंने उसका इंतजार कफल दे दिया उसको देखकर एक और जॉंबी आया फिर उसको देखकर और एक आया और देखते देखते पूरा जॉंबी उसको जुंडा आ गिया फिर वापस मेरे को इन जॉंबी से बचकर भागना पड़ा फिर जैसे तैसे मैं इन जॉंबी सको खतम कर देता हूँ day 30 day को मैं एक safe house build कर रहा था ताकि इन zombies से बचने के लिए तो सबसे बेले मेरे को थोड़ी सी area clear करनी पड़ीगी पास मैं ही एक village है तो उसे explore करने के लिए चला गया उदर जाते हैं कुछ zombies मेरे उपर हमला कर दिया थे तो उन्हें मैंने मार दिया फिर मैं एक zombie को मार रहा था लेकिन वो तो मारी नहीं रहा है फिर मैंने उसके hearts देखा कि ओ भाई सब इस zombie को तो 150 hearts है भाई तो zombie है या फिर एंडे ड्रागेन इतने जारे hearts कौन लेकर आता है फिर तब ही उसके जैसे और दो zombies आगे तो उदर से मिरे को भागना पड़ा तो finally जैसे तेसे मैंने उन्हें मार दिया तब भी बिरको समझा गिया कि zombies बहुत जादा ताकतवर बन गे तो घर बनने से पहले मैंने सबसे पहले एक trap बनाया जो भी zombies मेरे पीछे करते हुए आएंगे वो इस गड़े में गिर जाएंगे वो इसे तो अभी zombies माहिन नहीं कर सकते वो day 90 के बाद माहिन कर सकते मेरे इसब से अभी के लिए ये बहुत ही बढ़िया trap है day 40 को मैं इस trap को और ज़्यादा improve किया 1 by 2 से मैंने इसे 2 by 2 बना दिया कभी कभी ज़्यादा zombies होंगे तो वो jump कर सकते है तो मैं कोई risk नहीं लेना चाहता हूँ इसलिए मैंने इसे 2 by 2 का बना दिया day 41 को मैं लग गया घर बनाने में walls के लिए मैंने snow bricks यूज़ किया तो safe house almost बनकर ready हो चुका है लेकिन मेरे को इदर glasses रखने है जो अभी मेरे पस नहीं है बाद में लेकर आकर रख दूंगा day 42 को मेरे trap एकदम सही तरीके से काम आ रहा है जो भी zombies मेरे को मारने के लिए आ रहे है वो सारे इस घड़े में गिर जा रहे फिर मैं उन सारे को लावा से जला दिया उसके बाद सारे सामान को मैंने अपने घर पे shift कर दिया फिर वापस से मैं उस village को लूटने के लिए गया लेकिन मैं जैसे ही उदर गया बहुत सारे zombies मेरे पीछे पढ़ गये फिर मैं जैसे तेसे उन सारे को मार कर वापस से गया लेकिन मैं जितना जादा आगे बढ़ रहा हूँ उससे भी जादा zombies मेरे पीछे पढ़ रहे थे उन से लड़ते लड़ते एक zombie तो मेरे को almost मार ही दिया था फिर मैं जैसे तेसे उससे बच किया और अपने घर किया और जाही रह था और गलती से मैं अपने trap में ही गिर गया फिर almost में मरते मरते उदर से भी भच गया फिर मैं उन सारे zombies को मार कर वापस से उस village को explore करने के लग गया ओ भाई सब इतने सारे zombies को मारने के बावजोद भी dried kelp और sea pickles मिले और साथ में कुछ empty maps जो मेरे कोई काम के ही नहीं है थोड़ी दिर में वापस से बहुत सारे zombies मेरे पीछे पढ़ गये तो उदर से मेरे को भागना पड़ा अगले दिन में वापस से उस village में गया ओ भाई ये गाड़ तो एकदम मजे से bread खा रहा भाई कुछ काम भी कर ले इदर मेरे को zombies मार रहे और तू एकदम मजे से खा रहा इसलिए इस village में इतने सारे zombies आ रहे देखते ही देखते मेरे को मारने के लिए उदर काफी सारे zombies आ गये फिर में वापस से उदर से भाग गया ये जॉंबिस तो एकदम पागल हो गए ये तो एकदम अपने लोगों को ही मार रहे थोड़ी दिर में वो सारे जॉंबिस चले गए तो वापस से मैं उस विलेज को लूटने के लग गया ओ भाई इदर से इतने सारे जॉंबिस कैसे स्पॉन हो रहे ये क्या जॉंबिस का अड़ा है क्या मेरे को लगता है इदर से भाग जाना ही सेफ है लेकिन तब ही मेरे को ये घर दिखा और उसके अंदर मेरे को बुक शेल्फ दिख रहे थे जिससे मैं फुली मैक्स ड एंजेडमेंट टेबल बना सकता हूँ तो उन्हें कलेट करने के लिए मैं उस घर के अंदर जाई रहा था लेकिन तब ही बहुत सारे जॉंबिस ने मेरे उपर हमला कर दिया तो मैं फिर से उदर से भाग गया फिर तब ही मैंने दिखा कि मेरे गर के पास में इस सेम उसी जैसा एक और गर है तो मैंने चुपके से उसके अंदर गया और सारे बुकशल्फ को कलेट कर लिया और उपर से इधर की चेस्ट से तो मेरे को एक बेसबॉल बैट मिल गया तो उसे मैने कलेट कर लिया लेकिन तब भी अचानक से एक जॉंबी लैडर से उपर आ गया फिर मैं जैसे दैसा उसे मार दिया सारे bookshelps को collect करने के बद मैं उधर से निकल गया एक जॉंबी मेरे पीचा करते करते मेरे घर तक आ गया तो उसे मैंने baseball bat से मारा वापस आकर मैंने कुछ bookshelps craft किया अभी भी मेरे को 3 bookshelps की जरूरत है fully maxed engine table बनाने के लिए फिर तभी blood moon start हो गया फिर मैंने ठीक से दिखा कि वो तो blue moon है इस moon में हम lucky feel करेंगे फिर तभी एक zombie तो मेरे घर में spawn हो गया तो उसे मैंने मार दिया उसके बद मैंने और ज़्यादा torches उदर place कर दिया और साथ में मैंने घर के ऊपर भी torches place कर दिये ओ भाई सब कितने सारे zombies आ गये भाई आज तो blood moon नहीं है blue moon है इतने सारे zombies क्यों आ गये अगले दिन मैंने इन सारे zombies को मार दिया फिर मैं वापस से उस घर में गया और चुपके से सारे bookshelps को collect किया और उदर से भाग गया फिर वापस आकर मैंने bookshelps क्राफ्ट किया लेकिन engine table क्राफ्ट करने के लिए मेरे पस oxygen नहीं थे पास में ही मेरे को कुछ red sand दिखा था तो उसे मैंने collect कर लिया फिर मैंने उसे smelt करने के लिए रख दिया और साथ में मैंने अपने roof को भी complete किया day 45 को मैंने glass panels क्राफ्ट किया फिर place भी कर दिया तो अभी मेरा घर complete हुआ है फिर मैं चला गया obsidian का लिट करने के लिए मैं जब diamond mining कर रहा था तब ही मेरे को लावब पूल मिल गया तो ज़्यादा मुश्किल तो नहीं हुआ इसे ढूणने में अगले दिन मैंने engine टेबल क्राफ्ट किया और fully maxed engine टेबल प्लेस भी कर दिया फिर मैंने अपने sword को engine किया उसमें सिर्फ और सिर्फ might 4 ही मिला है फिर pickax को भी engine किया लेकिन उसमें भी कुछ खास engine में नहीं मिले लेकिन chest plate में मेरे को काफी अच्छे से engine मिल चुके protection 4 और साथ में unbreaking 3 फिर उसी तरीके से मैंने अपने helmet और pants को भी engine कर लिया लेकिन boots को engine करने के लिए मेरे पास levels नहीं है फिर मैं चला गया पेड़ काटने के लिए मैं इसे पेड़ काट रहा था तब ही कुछ जॉंबिस ने मेरे उपर हमला कर दिया फिर मैं एक एक करकर सारे को मार दिया उसके बद पूरा रात में जॉंबिस को मार रहा था और साथ में मैं एंजेंटिंग कर रहा था Day 47 को मैं इदर से Sandbacks कलट किया क्यूंकि अभी तो Zombies माइन ने कर सकते हैं लेकिन आगे जाकर वो माइन कर सकते हैं तब ये मेरे को बहुत काम आएंगे कलट करते करते मैं वापस से इस विलेज में गया फिर तब ये बहुत सारे Zombies ने मेरे उपर हमला कर दिया ओ भाई सब इन Zombies का Health तो काफी ज़्यादा बढ़ चुका है अभी तो इन लोग का Health डबल हो गया और उपर से काफी ज़्यादा तेज अटक कर रहे मैं जितना ज़्यादा Powerful बन रहा हूं इसको जैसे तेसे घर लेकर जाने की कोशिश कर रहा था लेकिन ये तो मानी नहीं रहा है और उपर से इस विलेज में बहुत सारे Zombies आ तो इधर से में चला गया फिर वापस आकर मैंने अपने Trap को और ज़्यादा एक Block Deep बनाया Day 49 को मेरे गर के सामने कुछ बिल्डिंग से तो उसे explore करने के लिए चला गया फिर मैं धीरे धीरे इस बिल्डिंग को explore कर रहा था पहले फ्लोर में तो मेरे को जादा कुछ नहीं मिला सिर्फ Book Shelf मिले थे फिर मेरे को एक चेस्ट मिला उसमें जादा कुछ खास सामन नहीं है उसके बद मेरे को एक और चेस्ट मिला लेकिन इसमें से मेरे को काफी सारे apples, coal और golden apple मिल गया फिर मैं दूसरे बिल्डिंग में गया नीचे से काफी सारे zombies का आवाज है आ रहे थे तो मैं नीचे चला गया लेकिन उधर दो ही थे तो उन्हें मैंने मार दिया इधर तो काफी जादा अंदेरा है और जादा कुछ खास भी नहीं ये एक anvils मिला है मेरे को तो उससे मैंने collect कर लिया उसके बाद मैं उपर गया इधर तो और भी जादा zombies है तो एक-एक करकर मैंने सारे को मार दिया इधर तो जादा कुछ है ही ने सिर्फ और सिर्फ बुक सल्फ सी है तो उन्हें ही मैंने collect कर लिया लेकिन इधर से मेरे को काफी सारे anvils मिल गये तो उन्हें मैंने कलेट कर लिया मैं इस बिल्डिंग्स को एक्स्प्लोर कर ही रहा तो तब ही बहुत सारे जॉंपिस ने मेरे उपर हमला कर दिया बहुत सारे मेरे पीछे पढ़ गेते लेकिन जैसे तेसे उदर से मैं बच गिया तो उन सारे बिल्डिंग्स को लूटने के बाद मैं उदर से निकल गया फिर तभी मिरको एक आइस टेंपल मिला इस जगह में शायद बॉम बॉम फोड दिया होगा इसलिए ये जगह पुरा ऐसा हो गया फिर मैं उसे लूटने के लिए जाई ही रहता लेकिन बहुत सारे जॉम्बिस मेरे पीचे पड़ गया तो उदर से मेरे को भागना पड़ा फिर तभी मेरे को एक रेलवे ट्रैक मिला ये साइध मिट्रो हो सकता है इस शहर से दूसरे शहर जाने के लिए तो रात हो रही थी तो ब्लेट बून भी हो सकता है तो इसी डर से मैं अपने घर में चला गया मैं जब घर के अंदर गया उदर मेरे लिए एक जॉम्बी इंतजार कर रहा था तो उसे मैंने मार दिया फिर मैंने अपने आइटेम्स को शॉट किया अभी बस रात होने ही वाली है जैसे ही मैं सोने चला जाओंगा पचास दिन पूरे हो जाएंगे इस जॉम्बी एपोकलिप्स की वर्ड में फिर मैंने जल्दी से जाकर सोग गया तो इस तरीके से मैंने पचास दिन सर्वेव किया इस जॉंबी एपोकलिप्स की वर्ड में अगर आपको ये वीडियो पसंद आये तो लाइक और साथ में सब्सक्राइब करना भूलना मात अगर तुमको इसका पार्ट टू देखना है तो जल्दी से लाइक कर दो क्योंकि 100 लाइक्स पूरे होने के बाद इसका पार्ट टू बे में लाने वाला हूँ तो लाइक करना भूलना मात